तो फाइनली gcam का leica एडिशन भी हमारे पास अवेलेबल है gcam 9.0 के बेस पे। मैंने अभी आपके साथ रिसेंटली कुछ टाइम पहले एक वीडियो शेयर किया था कि gcam 9.0 का पोर्ट अभी हमारे एंड्रॉइड डिवाइसेस के लिए अवेलेबल है, जिसमें आपको न्यू यूआई देखने को मिलती है। एज you can see कि आप बॉटम पे देख सकते हैं कि आपको जो ऑप्शंस देखने को मिलते हैं, फोटो मोड और वीडियो मोड अलग अलग कर दिए गए हैं और इसका एक वीडियो एक पोर्ट ऑलरेडी अवेलेबल है और ये वाला सेकंड वाला पोर्ट है जो कि है leica gcam, जिसमें आपको एक्स्ट्रा फीचर्स देखने को मिलेंगे। And as you can see सारे लेंसेज यहाँ पर काम कर रहे हैं, अल्ट्रा वाइड और मैक्रो दोनों काम कर रहे हैं और जूम वगैरह में भी कोई इश्यूज देखने को नहीं मिल रहे। नॉर्मली जो आपको सभी जी कैम्स में फीचर्स देखने को मिलते हैं वही आपको यहाँ पर भी देखने को मिल जाएंगे। अनफॉर्चुनेटली इसमें भी आपको वीडियो शूट काम करता नज़र नहीं आएगा, तो अगर आप अभी gcam 9.0 को यूज़ करना चाहते हैं तो keep this thing in your mind कि वीडियो मोड अभी काम नहीं करेगा। अभी जो भी अभी तक मैंने gcam ट्राई करे किसी में भी वीडियो मोड काम नहीं करा। बाकी सभी मोड्स बिल्कुल अच्छी तरह से यहाँ पर काम कर रहे हैं, जो कि आप नोटिस कर सकते हैं। पोर्ट्रेट, फोटो, नाइट साइट वगैरह किसी में भी कोई इश्यूज़ आपको देखने को नहीं मिलेंगे। उसके अलावा जब हम बात करते हैं बाकी सब चीज़ों की, अगर इसमें फ़ोटो के आपको मैं क्वालिटी की चीज़ों के बारे में बात करूं तो बिल्कुल आपको टॉप क्वालिटी चीज़ें देखने को मिलेंगी। इसमें आपको कहीं पर भी कोई इशू देखने को नहीं मिलने वाला है। यहाँ पर इफ़ेक्ट्स वगैरह बिल्कुल प्रॉपरली परफेक्टली काम करते नज़र आएंगे और डिटेल्स बिल्कुल प्रॉपर आपको देखने को मिलने वाली हैं। इसमें आपको एक वाटरमार्क का ऑप्शन देखने को मिलता है, जिसके लिए आपको एक A G C tool kit app download करना पड़ेगा, जिसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। उस ऐप को आप ओपन करेंगे, इसमें आपको फीचर्स देखने को मिलते हैं काफ़ी सारे। इसमें आपको फर्स्ट फीचर एल यू टी नेम से, जिसमें बेसिकली इफेक्ट्स हैं, क्योंकि मैंने इसको काफ़ी ट्राई किया था और कुछ नहीं है, अलग अलग तरह से आपको इसमें इफेक्ट्स इनबिल्ट देखने को मिलते हैं, जिसको आप डायरेक्टली अप्लाई कर सकते हैं या फिर डाउनलोड करके उस इफेक्ट के साथ फ़ोटो को क्लिक कर सकते हैं। अगर आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो ये आपके डिवाइस के इंटरनल स्टोरेज में कहीं पर भी आप इसे प्लेस कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल मैं इसे यहाँ पर डाउनलोड करूँगा और अगर मैं इसे डायरेक्टली अप्लाई करूँ, फॉर एग्जांपल लाइक this, अगर मैं अप्लाई पे क्लिक करूँगा तो आपको बस यहाँ पर फोटो को चूज़ करना है, जो भी फोटो को आप चूज़ करेंगे और उसके बाद वो इफेक्ट उस फोटो पे अप्लाई हो जाएगा। और अगर आप एक अच्छी प्रोफेशनल फोटोग्राफी करते हैं तो ये बहुत ज़्यादा हेल्पफुल चीज़ होने वाली है। काफ़ी सारे इंटरेस्टिंग से आपको ऑप्शंस, इफ़ेक्ट्स इसमें इनबिल्ट देखने को मिलते हैं और साथ साथ अपडेट भी यहाँ पर होते हैं, तो ये एक बहुत अच्छी चीज़ है, एक अच्छा पॉजिटिव आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। हम बात कर रहे थे वाटरमार्क की, तो वाटरमार्क में इस बार दो ऑप्शंस ऐड कर दिए गए हैं। आप यहाँ पर हैसल ब्लैड जैसी यूआई का वाटरमार्क भी इनेबल कर सकते हैं। टेक्स्ट अगर आपको चाहिए तो इनेबल कीजिए, नहीं चाहिए तो डिसेबल कर दीजिए। आपको आपके डिवाइस का मॉडल नेम वहाँ पर देखने को मिल जाएगा और उसके अलावा leica mode भी आपको यहाँ पर इनबिल्ट देखने को मिलता है। अगर आपको और ज़्यादा डिटेल्स चाहिए तो उस हिसाब से जो भी आप करना चाहें तो काफ़ी सारे ऑप्शंस आपको इसमें देखने को मिल जाएंगे और इसमें भी आपको इनबिल्ट एल यू टी का सपोर्ट देखने को मिलेगा। बहुत इंटरेस्टिंग से ऑप्शंस इसमें देखने को मिलते हैं। एंड अभी तक जितने भी जी कैम्स मैंने ट्राई करे, this is one of the best because बहुत अच्छी यूआई, काफ़ी सारे फीचर्स इनबिल्ट हैं और basically the most customizable Gcam आप इसे ज़रूर कहेंगे। वैसे तो काफ़ी सारे हैं, लेकिन इसमें आपको एक तो नई यूआई देखने को मिल जाएगी और यहाँ पर वाटरमार्क की बात कर रहे थे तो यहाँ पर आपको इनबिल्ट वाटरमार्क का सपोर्ट देखने को मिलता है, जो कि एक्चुअली में मैंने ट्राई करा, मेरे लिए यहाँ पर काम नहीं कर रहा था, लेकिन इनका जो ए जी सी टूल किट वाला ऐप है अगर वहाँ से यूज़ करेंगे तो डायरेक्टली आप इसे यूज़ कर पाएंगे। जिस एल यू टी फाइल की मैं बात कर रहा था उसे आप यहाँ से डायरेक्टली इंपोर्ट करेंगे और वहाँ से आप फ़ोटोज़ को क्लिक कर पाएंगे। तो ये सब चीज़ें इस gcam में आपको देखने को मिल जाएंगी। अगर आप इस gcam को अपने डिवाइस में इंस्टॉल करना चाहते हैं तो कैसे करेंगे, आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा gcam फाइल का, और इसकी जो टूल किट है उसका भी आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएगा। दोनों को डाउनलोड कीजिए, इंस्टॉल कीजिए and done. This is it, thanks for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Good bye.